हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नाइन जिसका नाम है Percentage. तो चलिए शुरू कर लेते हैं। इस एक्सरसाइज को शुरू करने के लिए आपको सिर्फ एक फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा और उसमें ही छोटी-छोटी चेंजेस जब आप करेंगे तो आपको बाकी के क्वेश्चंस भी इजीली कर पाएंगे। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं फॉर्मूला लिखकर दिखाता हूँ। तो फॉर्मूला ये है, Percentage value किसके इक्वल होती है, percentage divided by hundred multiplied by total value. ये चीज आपको याद रखनी है, मल्टीप्लाइड बाई टोटल वैल्यू। ठीक है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। अब इसी फॉर्मूले का यूज करके हम और भी क्वेश्चंस सॉल्व कर लेंगे। अब वो कैसे करेंगे वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, जैसे ही क्वेश्चन आएगा। तो चलिए सबसे पहले पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन लिखा है what percent of 92 is 46। तो यानी कि यहाँ Percentage निकालना है। तो सबसे पहले फॉर्मूला वही लिखो, परसेंट, और percent value को हम पीवी लिखेंगे। PV is equal to percent, अब percentage upon, upon hundred multiplied by total value. ठीक है, टोटल वैल्यू को हम क्या लिख रहे हैं, टीवी। ये चीज याद रखनी है, मैं बार बार नहीं बताऊंगा। द टोटल वैल्यू को हम शॉर्ट में टीवी लिख रहे हैं एंड Percentage value को, Percentage value को हम क्या लिख रहे हैं बेटा, Percentage value को हम पीवी लिख रहे हैं। क्या लिख रहे हैं, पीवी लिख रहे हैं। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। तो चलिए वैल्यूज हम देख लेते हैं। यहाँ पर जो आपको percent value दी हुई है 46 दी है। कितने दी है, 46। Percentage आपको निकालना है तो वो परसेंट हो गया एंड 100 एंड टोटल वैल्यू क्या है आपका 92। अब ये कैसे पहचानना है कि आपको ये percent value दी है या फिर आपको टोटल वैल्यू दी है। तो जनरली केस में क्या होता है, जो छोटी वैल्यू होती है वो आपकी percent value होगी और जो बड़ी वैल्यू होती है वो आपकी टोटल वैल्यू होगी। जनरल केस में मैं बता रहा हूँ, ठीक है। बहुत से केसेस में थोड़ी कंडीशंस को देखकर हमें ये तय करना होगा कि टोटल वैल्यू कौन सी है या आपकी percent value कौन सी है। बट जनरल केस में आपको जो स्मॉलर वैल्यू होगी, यानी कि स्मॉलर वैल्यू आपकी percent value हो जाएगी और लार्जर वैल्यू होगी वो टोटल वैल्यू हो जाएगी। तो चलिए सॉल्व करते हैं।
और हालांकि हमने पहले रूल्स पढ़ रखे हैं ना मैथ्स के, कि जब भी हमें किसी भी वैल्यू, किसी भी इक्वेशन की वैल्यू फाइंड करनी होती है किसी भी वेरिएबल की, तो हमें क्या करना होता है, उस वेरिएबल को छोड़कर बाकी सारी टर्म्स को दूसरी साइड लेके जाना होता है, ठीक है। और जब भी हम दूसरी साइड लेकर जाएंगे तो क्या होगा, जो डिवाइड में होगा वो मल्टीप्लाई हो जाता है और जो मल्टीप्लाई में होगा वो डिवाइड में आ जाता है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो percent value कितना हो गया आपका, यहाँ आपका हंड्रेड था तो उस साइड जाके मल्टीप्लाई में, तो forty six multiplied by hundred, ये मल्टीप्लाई में है तो दूसरी साइड जाके डिवाइड में हो जाएगा नाइन्टी टू, सो वन ये टू, यानी कि आपका आ गया फिफ्टी परसेंट आपका पहला आंसर, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। In a pack of fifty two playing cards, यानी कि ताश के पत्ते जो होते हैं, ठीक है। सो आपको है क्या निकालनी है, Percentage ऑफ स्पेड्स की बात कर रहे हैं। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके टोटल स्पेड्स कितने होते हैं आपके, अगर हम बात करें, जल्दी से जल्दी से कमेंट करके बताइए और सॉल्व करने की कोशिश करनी है आपको, ठीक है। जल्दी से मैं वेट कर रहा हूं, ठीक है, जल्दी से करें। आपका जो है मैं टाइम दे रहा हूं आपको, सिर्फ एक मिनट दे रहा हूं और उसी टाइम में आपको जो है क्या कहते हैं आपको आंसर कमेंट करके बताना है। उसके बाद मैं आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ सॉल्व करके, ठीक है, जल्दी से, ठीक है। तो आई होप आप लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा। तो चलो अब मैं सॉल्व करता हूँ। तो अगर हम बात करें, अगर हम बात करें टोटल कार्ड्स की, तो टोटल कार्ड्स में आपके जो स्पेड्स होते हैं वो थर्टीन होते हैं। कितने होते हैं? तो स्पेड्स कितने हो गए आपके, थर्टीन। एंड आपके प्लेइंग कार्ड्स कितने हैं? प्लेइंग कार्ड्स हैं आपके फिफ्टी टू। यही चीज तो है। Percentage निकालनी है, मैंने आपको वही फिर से वही फॉर्मूला निकालना है, percent value is equal to percentage divide by hundred multiplied by total value, ठीक है। चलो तो percent value में जब हम रखते हैं यहाँ पर, percent value की किसकी बात करते हैं, percent value कौन सी होती है जो छोटी होगी, यहाँ देखो थर्टीन है, तो thirteen is equal to percentage divided by hundred into fifty two. चलो और सॉल्व कर लेते हैं। वही L H S R H S करना है, तो Percentage इज इक्वल टू क्या होगा, thirteen into hundred divided by fifty two. Thirteen one जा थर्टीन, फोर जा ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो सेकंड का आंसर ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका आ गया। चलिए अब हम बात कर लेते हैं थर्ड पार्ट की।
तो थर्ड पार्ट में अगर हम देखें तो Hari saves 900 out of total monthly salary of fourteen thousand four hundred, find the percentage of his saving, यानी कि यहाँ पर भी Percentage निकालना है, ठीक है। तो सेविंग्स कितनी है पहले लिख लो, सेविंग्स है आपकी 900 and total salary, T S लिख रहा हूँ, टोटल सैलरी 14,400, ठीक है। तो बस फॉर्मूला फिर से वही, percent value is equal to percentage upon 100 into total value. तो percent value को अगर हम देखें, वही छोटा वैल्यू जो है आपका percent value हो गया, Percentage की जगह हमें ये तो निकालना ही है, अपॉन 100, टोटल वैल्यू कितना है 14,400, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गए, तो percent value is equal to 900 upon 144, ठीक है। अब सॉल्व कर लो कितना आएगा, जल्दी से सॉल्व करके कनेक्ट आंसर दे कमेंट बॉक्स में, जल्दी से दें, ठीक है, वेट कर रहा हूं। तो कितना आंसर आएगा, जल्दी जल्दी से दें आंसर्स, जल्दी जल्दी से, ठीक है। चलिए I hope आप लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा। तो इसका आंसर आएगा 6.25%, ठीक है। चलो अब हम कर लेते हैं जल्दी से लास्ट क्वेश्चन। तो लास्ट क्वेश्चन अगर हम देखें, find the number which is less 15% less than 300, ठीक है। तो हमें एक ऐसा नंबर निकालना है जो 300 से 15% लेस हो। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 15% ऑफ 300 तो निकालें, तभी तो हम निकाल सकते हैं कि कौन सा नंबर होगा। तो पहले हम निकालते हैं percent value. तो percent value का फॉर्मूला लिखो, percentage upon 100 into total value. Percentage कितनी है 15 अपॉन 100, टोटल वैल्यू कितना है 300, ये जीरो कर दिया तो 45 तो अभी आया कि फिफ्टी, 300 का जो तीन, अ, 15% है वो 45 आया। लेकिन याद रहे आपको एक ऐसा नंबर निकालना है जो कि 300 से 15% लेस है, तो यानी कि हमने 15% वैल्यू तो निकाल ली, 45 है। सो बस, so number is equal to 300 minus आपका 45 is equal to 255 answer आ जाएगा। अब आप लोग सोच रहे हो कि ये डायरेक्ट माइनस क्यों किया, क्योंकि यहाँ अलग वैल्यूज गिवन है और यहाँ अलग है। कभी भी आप Percentage को डायरेक्टली माइनस नहीं कर सकते, आपको उसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तभी जाके जो है आप एग्जैक्ट आंसर ला पाएंगे, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस में आप देखेंगे जनरली आपको क्या देखने को मिलेगा कि आपको Percentage, change in percentage निकालना है, ठीक है। सो बहुत सी बुक्स में क्या है अलग फॉर्मूला दिया होगा और बहुत से टीचर्स क्या होंगे आपको इस चीज को सॉल्व करने के लिए अलग से फॉर्मूला याद करवा देंगे। वो कुछ इस तरीके का होगा, देखिए आपका जो है change in percentage value, change in percentage value आ, एक सेकेंड यहीं पे ले देता हूँ सामने, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से नया फॉर्मूला आपको याद करने को बोल देंगे, change in percentage value is equal to पर change percentage change change divided by hundred multiplied by original value, ये चीज बोलेंगे, ठीक है। आपको ये सब कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ मेरा वाला एक फॉर्मूला जो मैंने आपको बताया, कौन सा वाला, percent value is equal to percentage upon hundred into total value, और टोटल वैल्यू को ही हम ओरिजिनल वैल्यू कहते हैं। क्या कहते हैं? ओरिजिनल वैल्यू। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। सो यहाँ पर Percentage वैल्यू वही as it is change in value कहो या Percentage वैल्यू कहो, एक ही चीज है। यहाँ Percentage का मतलब change in percentage भी होता है, तो आपका ये वही एज इट इज रहेगा। टोटल वैल्यू की जगह आपको बस ओरिजिनल वैल्यू याद रखना है, ठीक है। तो चलो सॉल्व कर लेते हैं जल्दी से। तो change in percentage, परसेंट पूछा है तो यानी कि Percentage ही निकालना है। सो, अब यहाँ पर पहले आपकी जो Market Price थी वो कितनी लिखी हुई थी, ट्वेंटी थाउजेंड। अब वो चेंज होकर कितनी हो गई, ट्वेंटी टू थाउजेंड। तो चेंज इन वैल्यू तो निकालना पड़ेगा, या Percentage वैल्यू या change in value. Change in value कहो इसे या change in percentage कहो, ठीक है। चेंज इन वैल्यू और यही percent value हो गई। तो क्या करना पड़ेगा, यानी कि चेंज निकालना तो पड़ेगा। तो ट्वेंटी थाउजेंड था ओरिजिनल और बाईस हजार हो गया, तो माइनस कर दो तो आपको पता चल जाएगा कितना Percentage वैल्यू है। जाहिर सी बात है दो हजार हो रहा है, ये percent value हो गया। ओरिजिनल वैल्यू की बात करें, वो भी मतलब ओरिजिनल वैल्यू वो कितना हो गया, बीस हजार, ठीक है। तो बस फॉर्मूला लगाओ, percent value is equal to percentage upon hundred into total value, या फिर आपको ओरिजिनल वैल्यू रख, याद रखनी है, ठीक है। टीवी की जगह वो भी लगा लो। तो percent value कितना है आपका, भी दो हजार, ये तो निकालना ही है, change in percent upon hundred. Total value कितना है आपका, बीस हजार। दो जीरो से दो जीरो कटा बच, और ये दो जीरो से और दो जीरो कट गया, ये वन से ये कटा टेन परसेंट, यानी कि जो कितना चेंज इन percent वैल्यू आया है, चेंज in percentage आपका आया है टेन परसेंट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कर लेते हैं। इसमें लिखा है कि if a student scores eighty percent, eighty marks in first test and ninety six in second test, ठीक है। So find the percentage increase, यानी कि यहाँ पर भी वही चेंज इन परसेंट निकालना है। तो चेंज इन परसेंट के लिए पहले चेंज इन वैल्यू भी निकालना पड़ेगा, तो पहले चेंज इन वैल्यू निकाल लेते हैं। चेंज इन वैल्यू क्या होगा, 96 हो गया है और इनिशियल कितना था 80, करो माइनस 16 आएगा। ओरिजिनल मार्क्स कितने थे, ओरिजिनल वैल्यू कह लो या ओरिजिनल मार्क्स कह लो, 80 मार्क्स थे। ठीक है, बस फॉर्मूला लगाओ, PV is equal to percentage upon 100 into original value या टोटल वैल्यू। ठीक है, तो PV कितना है 16, percentage divided by 100 into original value कितना है आपका 80। सॉल्व करो, percentage change in is equal to कितना 16 into 100 divided by 80, ये ये कट गया, आठ एक आठ दूनी सोलह, बीस परसेंट आपका आया आंसर। ठीक है, इतना आपका जो है इंक्रीज हुआ। चलिए अब हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की। A new bridge between two cities reduced the travel time from 40 minute to 10 minute, यानी कि अब यहाँ पर टाइम रिड्यूस हो गया है। ठीक है, तो चेंज इन वैल्यू करो पहले, find the percentage decrease in travel time. So change in time निकालो पहले, चेंज इन टाइम कितना होगा, ठीक है, 10 माइनस 40 करोगे 30 आ जाएगा, 30 मिनट का चेंज आ गया है आपका। ठीक है, ओरिजिनल वैल्यू यहाँ पर 40 है तो निकाल लो, percentage value is equal to percentage upon 100 into total value. ठीक है, या ओरिजिनल वैल्यू एक ही बात है। तो percentage वैल्यू कितना है आपका 30, इतना ही तो चेंज आया है आपका। 40 मिनट लगता था, अ, अब 10 मिनट हो गया है। ठीक है, तो टोटल 30 मिनट का चेंज आया है। ठीक है, तो डिक्रीज इन percentage निकालना था आपको, तो percentage upon 100 into original value कितना था 40। ठीक है, सॉल्व करो तो percentage is equal to कितना हो जाएगा 30 डिवाइड बाई 40 इंटू 100, ये ये कट गया तो 3 अपॉन आपका जो है सॉल्व करो, टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर एंड टू फाइव हाँ पचहत्तर, तो 75% आपका डिक्रीज हो गया है टाइमिंग।